हेलो दोस्तों, फिर से मैं आ गया हूं एक न्यू एनएफओ को लेकर और इस एनएफओ में आप इन्वेस्ट करके अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। और यह एनएफओ होने वाला है motilal oswal का। तो motilal oswal का एनएफओ पीरियड चल रहा है अभी, आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा वेल्थ बना सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस एनएफओ का review कर लेते हैं, डिटेल इन्फॉर्मेशन आपके साथ रखते हैं ताकि आपके इस बारे आप इसके बारे में पूर्ण तरह से जानकारी हासिल करें और उसके बाद यदि आपका इच्छा हो तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मेरे तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ एजुकेशन पर्पज से रखना चाहूँगा। यदि इसके बाद आपका जो इच्छा करे कर सकते हैं। तो चलिए आज मैं न्यू एनएफओ पीरियड में हूँ और यह एनएफओ पीरियड जो है motilal oswal business cycle fund direct growth NFO, यानी यह motilal oswal का न्यू एनएफओ पीरियड अभी चल रहा है। इसमें आप इन्वेस्टमेंट करके वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। तो आज का एनएफओ है motilal oswal business cycle fund direct growth NFO और इसका लॉन्च डेट जो था वह 7 अगस्त 2024 था, जो 7 अगस्त को यह लॉन्च हो चुका है, चालू है इसमें इन्वेस्टमेंट। और एंड डेट इसका जो है वह 21 अगस्त 2024 है, यानी इसमें आप 21 अगस्त तक इन्वेस्टमेंट एनएफओ में कर सकते हैं। और यदि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इसका अलॉटमेंट रेट होने वाला है 27 अगस्त 2024, यानी यह आपके लिए इसमें एनएवी अलॉट जो है 27 अगस्त को कर दिए जाएंगे। इसके एनएवी प्राइस की बात कर लिया जाए, यानी आप इस एनएफओ में motilal oswal business cycle fund में यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको एक शेयर का कीमत दस रुपया पड़ने वाला है। एनएवी प्राइस जो है इसका दस रुपया होने वाला है। फंड हाउस यानी इसका ए, होल्डिंग क्या होने वाला है, तो फंड हाउस इसका जो है निफ्टी 500 इंडेक्स है, यानी यह इंडेक्स फंड का एनएफओ है। मिनिमम एसआईपी, तो इसमें मिनिमम एसआईपी एसआईपी अभी नहीं हो रहा है। जब यह पब्लिश हो जाएगा, एनएफओ पीरियड जब खत्म हो जाएगी उसके बाद जब इसको पब्लिश कर दिया जाएगा तब आप एसआईपी या वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो मिनिमम एसआईपी इसमें पाँच सौ रुपया है, पाँच सौ से कम इसमें एसआईपी नहीं कर सकते हैं। वही इसमें वन टाइम इन्वेस्टमेंट भी पाँच सौ रुपया है, यानी आप यदि एनएफओ में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो आप पाँच सौ रुपया से भी कर सकते हैं। उसके बाद इस पर एक्सपेंस रेशियो जो है अभी तक इसका क्लियर नहीं हो, तो मैं अंदाज से तो नहीं कुछ बता सकता हूं, लेकिन जब भी कोई एनएफओ लॉन्च होता है तो इसका एक्सपेंस रेशियो काफ़ी कम होता है। तो एक्सपेंस रेशियो जब भी आएगा इस पर फिर डिटेल में मैं इंफॉर्मेशन आपके साथ रखने का कोशिश करूंगा। एग्जिट लोड इस पर, इस पर वन परसेंट होने वाला है विद इन थ्री मंथ, यानी यदि इस एनएफओ में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं और तीन महीने के पहले यदि आप पैसा निकाल ले रहे हैं तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड लग जाएगा। वहीं इस पर स्टैंप ड्यूटी चार्ज जो होने वाला है zero point zero zero five percent होने वाला है।
अब इसके टैक्स की बात कर लिया जाए तो यदि आप इस एनएफओ में इन्वेस्टमेंट करते हैं और एनएफओ में इन्वेस्टमेंट के बाद यदि आप एक साल के पहले अपना पैसा निकाल रहे हैं तो इस पर 20 परसेंट आपको टैक्स लग जाएगा। वहीं एक साल के बाद यदि पैसा निकालते हैं इसमें से तो साढ़े बारह परसेंट टैक्स लगेगा। टैक्स कैसे लगता है? यदि आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और एक लाख रुपया आप एनएफओ में इन्वेस्ट कर दिए, लेकिन इस पर जो है आपका फ़ायदा जो हुआ वह हुआ आपको एक लाख रुपया, तो उसी एक लाख पर वो जो फ़ायदा होगा उसी एक लाख पर आपको यदि एक साल के पहले निकाल रहे हैं तो बीस परसेंट हो जाएगा। वहीं एक साल के बाद इस एनएफओ से पैसा निकाल रहे हैं तो जो फ़ायदा हुआ उसी पर साढ़े बारह परसेंट आपको टैक्स लग जाएंगे। अब इसके फंड मैनेजर के बात कर लिया जाए तो इस एनएफओ में जो इस फंड को मैनेज करने वाले हैं, जो इस म्यूचुअल फंड को, उस फंड में पाँच पाँच जो है फंड मैनेजर हैं और वह पांच जो है फंड मैनेजर, पहला है अजय खंडेलवाल, दूसरा है निकेत शाह, तीसरा है संतोष सिंह और चौथा है राकेश शेट्टी और पांचवा है सुनील सावंत। तो ये पांचों लोग जो हैं, पांचों एक्सपर्ट इस फंड को मैनेज करने वाले हैं। तो ये लोग जो होते हैं ना, वो शेयर मार्केट से लेकर म्यूचुअल फंड यानी इस क्षेत्र के किंग होते हैं, इनको काफ़ी नॉलेज होती है इस क्षेत्र का। तो इसीलिए एक्सपर्ट के रूप में इनको रखा जाता है, मैनेज करने के लिए इनको रखा जाता है, ताकि ये फंड जो है अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सके। इन्हीं का काम होता है। हम आप जो आज जो भी लोग एनएफओ में इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पैसे को लेकर अलग-अलग तरह के कंपनियों में इसका जो हो, होल्डिंग होने वाला हो उस तरह के सेक्टर में, निफ्टी सेक्टर में जो है यह इन्वेस्टमेंट करेंगे, जहां से अच्छा खासा रिटर्निंग निकाल कर और देंगे लोगों को। तो आपने इस new nfo motilal oswal के बारे में अच्छी तरह से जान लिया। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके जो भी पूछना चाहे पूछिए, मैं तुरंत जवाब दूंगा। और यदि इस चैनल पर नए आए हैं और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद अगर आया है तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, ताकि आने वाला वीडियो आपको मिले और हमें भी मोटिवेशन मिले। मैं आपके लिए हमेशा इसी तरह से मेहनत करता रहूँ। तो चलिए आ, आगे मिलेंगे दूसरे टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।